हेलो, वेलकम तो प्रोग्राइम यूर माइंड वेद इस साइड आज मैं आपसे एक बहुत इंट्रेस्टिंग टॉपिक के बारे में बात करने वाला हूं और डाट इस विजुलाइजेशन विजुलाइजेशन के उपर अल्रेडी मेरी एक वीडियो है आप उसे YouTube पे सर्च कर सकते हैं और जाके देख सकते हैं क्यों? क्योंकि जिस विजुलाइजेशन के मैं बात करता हूं और जिस विजुलाइजेशन के बारे में बाकी और लोग बात करते हैं दोनों में काफी ज़्यादा difference है उस वीडियो को देखने के बाद आपको बहुत सारी clarity डेवलप होगी और आज मैं जिन चीजों के बारे में बात करने वाला हूँ they are very relevant and meaningful if you want to actually create a change in your life अगर आप किसी goal को, किसी target को या अपनी dream life को achieve करना चाहते हैं तो उसको visualization के through कैसे achieve कर सकते हैं visualization का इसमें क्या role है इस वीडियो में आपको वो चीज़े समझने को मिलेंगी और आप बहुत clarity के साथ इसे apply भी कर पाएंगे अब मैं आपको बताता हूँ कि जिन चीजों के बारे में मैं बात कर रहा हूँ they are related with one more video जिसे मैं कहता हूँ success formula आप उसे भी search कर सकते है YouTube पे कि success formula के बारे में मैंने क्या बताया है मैंने five points की बात की है the first point is outcome कि आप किस outcome को achieve करना चाहते हैं क्या वो outcome है जिसके लिए आप effort करने हैं जिसे आप achieve करना चाहते हैं second is strategy उस outcome को achieve करने के लिए आपके action क्या होने चाहिए चलना है ताकि आप उस outcome को achieve कर पाएं उस goal को achieve कर पाएं फिर next मैंने जो step उसमें explain किया है that is about feedback कि आपको ये check करते रहना है कि whether you are moving towards the right outcome या कहीं असा तो नहीं कि आप बिल्कुल किसी opposite direction में जा रहे हैं and the last is flexibility कैसे अपने आपको आप flexible रखे so that you can create new strategies or new approaches अगर आप अपने outcome की तरफ नहीं जा रहें ये सब कुछ detail में उस video के अंदर है आज मैं उसके first topic यानि कि outcome के बारे में बात करने वाला हूं related to visualization कि कैसे जो आपका outcome है यानि कि जो end result है कैसे आपको उसको visualize करना चाहिए अपने mind में कैसे plan करना चाहिए कि ये बाकी सारे steps अपने आप आसानी से आप कर पाए और जिन चीजों के मैं बात कर रहा हूं ये बहुत scientific है और ये जिस चीज की knowledge पर based है उसे मैं कहता हूं NLP Neuro Linguistic Programming जिसके training programs होते हैं मेरे अब इसे समझते हैं कि exactly क्या है outcome और कैसे visualization करना चाहिए देखो मैं आपको बताऊं कि अकसर लोगों की ये query आती है कि sir we are visualizing हम बहुत जादा law of attraction को use कर रहे हैं बहुत जादा visualization कर रहे हैं लेकिन फिर भी हमें end result नहीं मिल रहा है यानि कि हमें जो चाहिए अपनी जंदगी में वो create नहीं हो रहा मैं आपको बताऊं यहीं पर एक fact मैं आपके साथ share करना चाहता हूँ जादा तर दुनिया में जब बात की जाती है visualization की या law of attraction की तो उसमें action के उपर बात नहीं होती वहाँ पर लोग action के बारे में बात नहीं करते वो कहते हैं बस आप visualize करो आप जो three steps है ask, concern and receive उनको follow करो और universe आपको सब कुछ दे देगा इसमें से जो action part है वो काफी हद तक hidden होता है ऐसा नहीं कि वहाँ पर है नहीं लेकिन उसे बहुत जदा promote नहीं किया जाता जिसके कारण लोग misunderstand करते है law of attraction को और होता क्या है कि वो कुछ चाहते हैं अपनी जिंदगी में उसे visualize करना शुरू करते हैं और उसके लिए action नहीं लेते हैं यह action लेना ही वो part है जो actually आपके visualization को strong बनाता है जो actually आपके चीजों को manifest करने का एक बहुत बहुत ज़दा important step होता है जिसे जादतर लोग miss कर जाते हैं तो यहां पर जो चीजे समझनी है वो समझो वो यह है कि जो भी आपका end result है जो भी आपका final outcome है जब आप उसको visualization में डाल रहे हैं यानि कि जब आप उसे visualize कर रहे हैं और अगर result नहीं मिल रहा that means something is missing कुछ ऐसी चीजे हैं कुछ ऐसे links हैं कुछ ऐसी कडिया हैं जो miss कर रही है otherwise आपको result मिलता आज मैं उन्हें links के बारे में बात करने वाला हूँ सबसे पहले समझते हैं कि why exactly visualization does not works for maximum people जादा तर लोगों के लिए visualization काम क्यों नहीं करता क्या challenge है क्या problem है मैं आपको बताता सबसे जो crucial problems है उसको अगर मैं point डालूं तो there are three points पहला उन्हें यकीन नहीं होता कई बार कि it is possible यानि possibility के उपर उन्हें doubt होता है they do not believe that actually this outcome is possible जो भी outcome जो भी goal जो भी target वो achieve करना चाहते हैं जो भी difference अपनी जिंदगी में create करना चाहते है वो सच में possible है यह कई बार उनको belief ही नहीं होता इस बात के उपर और अगर belief नहीं है तो आप भी जानते हैं कि बिना belief के कुछ भी बदलने वाला नहीं है आपके जिंदगी में इसके लिए मैं आपको कुछ solution भी बताया हूँगा लेकिन पहले हम समझते कि और क्या-क्या points है second point है कई बार उन्हें यह यकीन हो जाता है कि yes it is possible यह possible तो है लेकिन यह मेरे लिए possible नहीं है it is not possible for me यानि कि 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 के लिए possible है यह दूसरों के लिए possible है या किसी और ने जिसने already achieve किया है उसके लिए possible था but it is not possible for me समझे आब इस बात को तो यह second point इसे मैं कहता हूँ कि जब लोग बात करते हैं कहते है I am not able यान कि ability पे उनको doubt है उनको अपनी ability पे doubt है कि दूसरे के लिए possible है लेकिन शायर मेरे लिए possible नहीं है और तीसरा और बहुत बहुत ज़्यादा important point वो मैं आपको बताता हूँ that is I am not worth it यानि कि मैं इतनी बड़ी success या इतना बड़ा result या इतना बड़ा goal achieve करना deserve नहीं करता हूँ यह problem बहुत बड़ी है self image की यानि कि worthiness की problem लोगों के पास आती है worthiness क्योंकि जो हमारी self image आस तक develop हुई है self image के उपर भी एक पूरी video है जो आप देख सकते हैं मैं सब कुछ एक video के अंदर दुबारा explain करूं तो it will be many many hours long इसलिए आप लग-लग videos को देख सकते हैं समझ सकते हैं self image जो हमारी crush हो जाती है जिस तरह की बन चुकी है जिस दुनिया में हम रहते हैं यह हमारी self image अपग्रेट करने के वज़ए इसे degrade करती रहती है यानि कि लगातार हमारी self image को destroy होने वाली situations हमारी जिंदगी में आती रहती है और जिसके current हमारी self image बहुत ज़दा destroy हो जाती है तो worthiness की problem आ जाती है it is not possible तो क्या होगा क्या आपके लिए सच में वो possible हो पाएगा क्या वो visualization काम करेगा दूसरा ठीक है वो किसी के लिए possible तो है लेकिन आपको अंदर से यह feeling है कि I am not able to achieve it या मेरे लिए यह possible नहीं है फिर क्या होगा क्या आपका visualization काम करेगा और तीसरा सब कुछ है लेकिन अगर आपको अंदर से unworthiness की feeling है कि मेरी जिंदगी में तो कुछ अच्छा होई नहीं सकता मैंने इतने साल अपनी जिंदगी के एक खराब जिंदगी जीते हुए बिता दिये अब आगे की तो कैसे आपका visualization काम करेगा कैसे आपकी light में transformation आएगा यह possible नहीं हो पाता इसलिए जादा तर बात visualization काम नहीं करता और लोगों को results नहीं मिलते जो वो चाहते अपनी जिंदगी में आज मैं आपको इसे कैसे fill कर सकते हैं वो भी बताता हूँ और मैं आपको यह भी बताता हूँ कि how exactly you should visualize की कैसे आप करें और कैसे आप अपनी goals को achieve करें और इसका role क्या है इस visualization का जिस visualization की बात मैं करता हूँ चलो अब समझते है step by step एक चीज़ों को सबसे पहले अगर यह belief है कि it is not possible तो यह possibility के belief को break कैसे करें और जो मैं आपको चीज़े बता रहा हूँ यह हो सकता है कुछ funny भी लगें आपको लेकिन अगर आपने इंको apply किया और अगर आप मेरी बाखी videos देख रहे तो आप समझते होंगे मैं बहुत जादा realistic terms में बात करता हूँ मैं बहुत जादा superficial चीज़ों की बात नहीं करता क्योंकि अगर मैं यह कहता हूँ सिर्फ visualize कर लो action लेने की जरूरत नहीं है और सब कुछ हो जाएगा तुमारी जिंदगी में तो मैं एक बहुत sellable product create कर सकता हूँ यानि कि कोई training या कोई book या वी video design कर दूं कि just learn how to visualize और सब कुछ आपकी जिंदगी में हो जाएगा तो बहुत बहुत सारे लोग उस course को purchase कर लेंगे उस book को वीडियो को opt कर लेंगे purchase करेंगे उस पर पैसा खर्च कर देंगे क्यों क्योंकि दुनिया में majority उन लोगों की है जो करना कुछ नहीं चाहते और पाना सब कुछ चाहते आप समझने इस बात को और मैं जानता हूँ अगर आप इस video को देख रहे हैं तो you do not belong to that category आप वो इंसा है जो कुछ पाना चाहते है तो उसके लिए price pay करने को भी तयार है और ये बात आपको समझनी चाहिए so possibility के belief को कैसे upgrade करें कैसे हम ये belief अपने mind में डालें कि yes it is possible मैं आपको बता हूँ इसका सबसे अच्छा तरीका है कि whatever is your goal जो भी आपका goal है जो भी आपका target है जिसे भी आप achieve करना चाहते हो सबसे पहले उस target को आप देखो और देखो क्या पूरी दुनिया में कोई भी और ऐसा है जिसने इस target को इस goal को achieve किया is there anyone in the entire world और जैसे ही आप ऐसा search करना शुरू करेंगे आपको बहुत बहुत सारे लोगों की success stories मिलना शुरू होंगी तो एक belief आना शुरू होगा कि yes it is possible समस्रा आफ इस बात को और ये possibility का belief अपने mind के अंदर plant करना बहुत ज़्यादा जरूरी है क्योंकि आप जानते हैं आपका conscious mind और आपका unconscious mind ये दोनों साथ में work करते हैं conscious mind आपका logic से satisfy होता है अगर आपका logical mind satisfy ही नहीं किसी बात से कि it is possible तो आप कैसे achieve कर पाएंगे किसी चीज को कैसे आपके efforts होंगे वो massive होंगे वो नहीं हो सकते इसलिए आपको क्या करना है possibility के belief को upgrade करना है तो लोगों की success stories पढ़नी है जिन्होंने already success create किया है जिस चीज में आप चाहते हैं उस चीज में अगर आप किसी challenge से या किसी disease को से गुजर रहे हैं उसे face कर रहे हैं तो आपको ऐसे लोगों के बारे में ढूंदना और पढ़ना चाहिए जिन्होंने उससे overcome किया यानि उस situation को उस challenge को खतम किया और अपने आपको एक positive end पे लेकर आए तो इन चीजों के उपर आपको काम करने की जरूरत है The second is ability Am I able to do it मैं आपको बताओ यह बहुत बहुत बड़ा सवाल होता है अंदर से कि हमें यह तो कई बार पता चल जाता है कि yes it is possible for others लेकिन मेरे लिए possible है ऐसा नहीं लगता तो मैं आपको बताओ यह reference कहां से मिलेगा कि yes मेरे लिए भी possible है बहुत शांती से आप बैठो and go in your past अपनी past की जिंदगी में जो आप बिदा चुके हैं उसमें जाओ और अपने आपको आप cross check करो कि क्या आपकी life में कुछ ऐसी चीज़े है जो आपको लगता था कि शायद मैं नहीं कर पाऊंगा लेकिन फिर भी आपने की मुझे मालुम है कि आपको जवाब मिलेगा बहुत छोटी छोटी चीज़े ऐसी होती है कई बार जिंदगी में जो हमारे लिए बहुत बड़ी होती है हमें लगता है कि शायद हम नहीं कर सकते लेकिन बार में आपने उनहीं चीज़ों को किया है कई बार उससे भी जादा बड़ी चीज़ों को किया है तो you will get the answer कि you have the ability आपके पास यह ability है कि जो चीज़े आज आपको लगती है कि शायद मैं नहीं कर पाऊंगा वो भी मैं कर सकता हूँ क्योंकि past में भी आपने ऐसा किया है आपको ऐसा reference मिल जाएगा दूसरा एक और मज़ेदार सा आपको तरीका बताता हूँ जितनी भी आपको लगती है कि आपकी understanding और समझ की level है और आपको पता होगा कि कौन से लोग आपकी समझ के नीचे के level को belong करते हैं Try to figure out 10 people जो आपसे कम समझदार हैं और आपसे जादा successful हैं मैं आपको बताऊं यह बहुत funny है लेकिन जैसे ही आप ऐसा करें कि आपके mind का बिल्कुल belief ट्रांसफॉर में शुरू हो जाएगा change होना शुरू हो जाएगा क्योंकि आपको लगेगा कि अरे जिन लोगों की thinking capability या जिन लोगों की maturity या understanding capability मेरे से कम है मैं ऐसे examples भी देख रहा हूं कि वो लोग मेरे से जादा successful है उन्होंने अपने कुछ goals को achieve किया है तो क्या मैं नहीं कर सकता आपकी जो ability का belief है वो उसी moment पे transform होना शुरू हो जाएगा change होना शुरू हो जाएगा अभी recently मैं किसी person के साथ session ले रहा था उनको मैं coach कर रहा था और वहां पे वो इसी तरह की कुछ questions में फसे हुए थे कि whether I will be able to do it मैं कर पाऊंगा नहीं कर पाऊंगा मैं कभी पैसे कमा पाऊंगा जो मैं चाहता हूं या नहीं मैंने उनसे एक सवाल पूछा कुछ ऐसे लोगों के बारे में सोचो जो आपसे कम समझदार हैं आपके according और आपसे ज्यादा successful है या आपसे ज्यादा पैसे कमा रहे हैं can you think of certain names और सिर्फ यह एक छोटा सा question उस person के mind में transformation को initiate कर दिया इस question ने और उसका पूरा का पूरा perception change हो गया so you can ask this question to yourself also now third about worthiness क्या मैं worthy हूँ am I worthy enough to enjoy these kinds of results in my life क्या सच में मैं इतना worthy हूँ कि मुझे यह results मिलने चाहिए मैं आपको बता हूँ अगर unworthiness की feeling आ रही है तो उसके पीचे सिर्फ और सिर्फ एक reason है that is आपकी self image काफी हद तक destruct or destroy हुई है so start healing it उसको heal करना शुरू करो उसको upgrade करना शुरू करो start keeping association of those people जो आपको appreciate करते हैं जो आप actually आज हैं उसमें से कुछ चीजों को pick करते हो और आपको appreciate करते हैं कि आप यह कितना अच्छा करते हो आपको यह healing मिलने वाली है यानि कि जब लोग आपको appreciate करते हैं तो आपको कमाल का एक transformation महसूस होना शुरू होगा आपके self image upgrade होना शुरू हो जाएगी and check yourself यानि अपनी जिंदगी में भी ऐसी बहुत सारी चीज़ें जो आपने की हैं अपनी जिंदगी में भी बहुत सारे अच्छे काम आपने किये हैं आपकी जिंदगी में आपको बहुत कुछ मिला है जिसके लिए आप gratitude फील कर सकते हैं उस चीज़ को अपने mind के अंदर अगर आप लेके जाओ तो you will start healing your self image और worthiness की feeling आने शुरू होगी और उसके बाद भी अगर कहीं कुछ जरा सा बच जाता है तो यह सोच के देखो कि अगर आपको unlimited success मिलने वाली है यानि कि बहुत बड़ी success मिलने वाली है तो how you will contribute to the world with that success यानि अपनी जिंदगी में जब आप बहुत बड़ा कुछ achieve करोगे चाहे वह finance wise हो चाहे वह name, fame and recognition wise हो या तो कैसे आप दुनिया को contribute करेंगे, वह अच्छी चीज कैसे आप लोगों के साथ share करने वाले हैं और यह आपको worthiness की feeling देगी और अगर यह तीन चीज़ों पर आपने काम करना शुरू किया तो आप यकीन मानो कि जो भी आप visualize कर रहे हैं, that will be life transformational, वह आपके जिंदगी को बदल देने वाला visualization होगा क्योंकि यह वह तीन चीज़े हैं जो visualization को powerless कर देती हैं, आप visualize तो कुछ कर रहे हो, लेकिन आपको यकीन नहीं है कि वह possible है, या आप कर सकते हो या आप worthy हो, तो वह visualization बिलकुल weak हो जाता है, powerless हो इन चीज़ों के उपर आपको काम करने की जरूरत है, अब now, यहां तक की बात आप समझ चुके हैं, next phase की बात करता हूँ, that is अगर आप यह सब कुछ करते हो और बहुत अच्छे तरीके से visualization करते हो जिसकी technique मैं explain करूँगा आपको तो होगा क्या, visualization करने से होता क्या है, मैं आपको बता हूँ जो बाकी और trainers या और बहुत सारी books और लोग बात करते हैं कि बस visualization करोगे और universe अपने आपको transform करके आपको result देतेगा मैं उस चीज़ में बहुत ज़ादा यकीन नहीं करता मैं उसके पीछे के facts में और scientific चीज़ों में ज़ादा belief करता हूँ मैं आपको बताता हूँ, होता क्या है जब आप ultimate belief रखते हो यानि कि जब आपको crystal clear picture पता है कि what is my end result जिसे मैं achieve करना चाहता हूँ और आपके अंदर से कोई doubt नहीं है यानि कि कोई inner conflict नहीं है inner conflict ही सबसे ज़्यादा energy को kill करते हैं NLP में इसके लिए techniques हैं उसके बारे मैं अभी बात नहीं करूंगा So, जब आपको अंदर से पूरी तरीके से यकीन होता है कि yes this is something that I want to achieve उसकी crystal clear image आपके पास में है तो पता है क्या होता है तो आपके actions जो हैं वो बहुत ज़्यादा powerful हो जाते हैं Massive action आप करना शुरू करते हैं आपके action में एक बहुत ज़्यादा emotional power आ जाता है और उसी के कारण आपके end result जो हैं वो create होते हैं दूसरा अगर मैं energy dynamics के बारे में बात करूं तो मैंने एक energy dynamics के उबर जो पूरा का पूरा video है उसमें explain क्या हुआ है कि when you vibrate at the positive side of energy तो universe में जहां पे भी ऐसी energy available है उसके साथ आप tuned in हो जाते हैं यानि कि वो चीज़ें आपके जिंदगी में जादा आसानी से आप आती हैं इसका यह मतलब नहीं कि सिर्फ visualization करने के कारण और वो चीज़ें आ गई नहीं when this visualization is followed by action यानि जब आप उस visualization के साथ अपने आपको action mode में डालते हैं आप काम करना शुरू करते हैं तब आपकी body का एक-एक cell आपका mind सब कुछ एक unique frequency पे vibrate करना शुरू करता है और उस particular time पे आपका mind ऐसा हो जाता है कि जो result आपको create करना है उन चीज़ों को mind pick करना शुरू करेगा मैंने आपको एक video में share किया था कि हमारा mind 4 billion bits of information per second perceive करता है यानि receive करता है लेकिन actually जो register करता है वो 2000 bits होते हैं तो अगर आपको आपका जो end result है यानि कि outcome में वो clearly visualized है वो crystal clear है आपके अंदर से ये सारे doubts remove हो गया यानि कि आप inner belief के साथ inner motivation के साथ काम कर रहे है तो आपका action massive होगा और आपका mind क्या करेगा उन 2000 bits को choose करना शुरू करेगा every second जो आपको आपके outcome की तरफ लेके जाती है ना कि कहीं और लेके चाती है So this is how visualization works Actually ये ऐसे काम करता है और बहुत कुछ आपके जिंदगी में change होना शुरू होता है Now the last point Visualization कैसे करना चाहिए उसके बारे में मैं आपके साथ एक information share करता हूँ जो NLP based है जादा-दर जो visualization की बात होती है तो कहते हैं कि think of yourself कि आपकी जिंदगी में यह यह change आ चुका है या आप इस end result को achieve कर चुके हो NLP कहता है कि एक थोड़ा से challenge आ सकता है and that minute challenge is that कि जब हम कहते हैं Suppose एक example लेते हैं कि आज के time पे मैं 5000 rupees per month earn कर रहा हूँ और मैं 50,000 rupees per month earn करना चाहता हूँ और क्या होता है कि मैं visualize करना शुरू करता हूँ कि okay my results that I am getting is 50 times more right यह 10 times more मैं 5 lakhs कमाता हूँ और 50 lakhs कमाने का visualization करना शुरू करता हूँ तो होगा क्या मेरा जो logical mind है वो क्या करेगा वो इस पर doubt करना शुरू करेगा वो question करना शुरू करेगा कि कहां पे you are not generating that kind of income ऐसा पैसा आप नहीं generate कर रहा हूँ या अगर मैं health wise visualization कर रहा हूँ तो मेरा mind मुझे कहेगा कि अभी तो आप diseases से और challenges से लड़ रहे हो face कर रहे हो और आप कह रहे हो I am totally healthy person तो mind इसे accept नहीं करता कई बार तो जो conscious mind है वो obstruct कर देता है और यह feeling यह visualization हमारे unconscious mind तक नहीं जा पाती इसलिए हमें results नहीं मलते तो वहां पे क्या करने के जरूरत है मैं आपको बताता हूँ एक method है वो तो है affirmations का जब आप बार-बार repeatedly affirmations देते हो अपने आपको या visualize करते हो तो उस visualization के through या उन affirmations के repetition के through यह information आपके unconscious mind में चली जाती है लेकिन इसके अलावा भी कुछ और तरीक है क्योंकि यह repetition कब तक करना होगा कितनी बार करना होगा इसके लिए कोई set pattern या rule नहीं है दूसरा तरीका क्या है जो बहुत easy है एक NLP की powerful technique में आपके साथ share कर रहा हूँ इसमें हम जब किसी को visualization कराते हैं हम कहते है think of another you यानि कि मैं वेध हूँ तो मैं क्या करूँगा imagine करूँगा कि I am inside a bubble मैं एक bubble के अंदर हूँ एक comfortable friendly bubble जिसमें कोई window है जिससे ventilation भी है यानि कि I am easy comfortable और इस bubble के outside यानि other end पे बाहर एक another you है यानि कि एक दूसरा वेध है and that another you यानि कि अगर आप अपने लिए कर रहे है तो that another me has learned and achieved all the results that you want to achieve यानि कि उसने वो सारे changes अपने अंदर adopt कर लिये है acquire कर लिये है और वो सारे results वो enjoy कर रहा है जिन results को आप create करना चाहते है और जब ऐसी picture आप build करते है तो आपका conscious find उसमें कहीं भी doubt नहीं कर पाता वो कहीं भी यह नहीं कहता कि it is questionable क्योंकि आप कभी भी यह नहीं कह रहा हो कि यह मेरे साथ हो रहा है आप यह कह रहा हो यह another you के साथ हो रहा है यानि मेरे ही एक दूसरे रूप के साथ हो रहा है और फिर उस visualization को आप बहुत ज़्यादा strong बना सकते हो जो भी उसमें visuals डालने है sounds डालनी है feelings डालनी है वो सब कुछ आपको डालनी चाहिए और एक बहुत-बहुत कमाल की movie आपको दिखनी चाहिए imagine करनी चाहिए visualize करनी चाहिए जिसमें उसको क्या results मिल रहे है क्या benefit मिल रहे है किस तरह की परिशानिया उसके जिंदगी से खतम हो चुकी है कैसे उसे significance मिल रहा है कैसे उसे लोग appreciate कर रहे है उसकी family में उसे कैसे importance मिल रही है यह सारी चीज़ें आप देख रहे हो जो भी आपके लिए important है आप देख रहे हो यह सब कुछ other you enjoy कर रहा है यह सारे results other you को मिल रहा है और यह पूरी movie जब आप बहुत अच्छे तरीके से build कर लेते हैं and you start loving and feel that this image is compelling यह बहुत ज़्यादा compelling अपनी तरफ खीशने वाली है बहुत ज़्यादा attractive है फिर आपको क्या करना है फिर just take imagination करना है आप आंके बंद करके भी कर सकते हो कि now the other you and you both are coming closer आप दोने एक दुसरे की तरफ आ रहा हो और जल्दी ही यह other you यह सारे learning यह सारे feelings यह सारे changes के साथ इस bubble के अंदर enter कर रहा है और आप दोनों धीरे धीरे एक दुसरे के करीब आ रहा है and you both are touching each other and integrating into one और आप दोनों मिलके क्या हो रहा हो एक हो रहा हो and जो next statement है वो बहुत important है because it is a command वो यह है कि now you are having the same learning and experiencing the same changes यानि कि आप वो same learnings जो other you ले चुका है वो same learnings आप भी ले चुके हो और आप भी वही results enjoy कर रहे हो, वही feelings feel कर रहे हो, उनी चीजों को उनी compliments को आप सुन रहे हो उनी visualizations को यानि उनी pictures को आप देख रहे हो जो other you देख रहा था और आपको पता है आपका conscious mind इस पे doubt नहीं कर पाता क्योंकि कभी भी आपने यह नहीं कहा कि this is happening with you, आपने सब कुछ बनाया एक बहुत ही अच्छी image बनाई, बहुत अच्छी movie बनाई, other you की और other you की movie में सब कुछ प्लाइट करने के बाद आपने सिर्फ एक command दिया है कि now you both are integrating into one and enjoying the same learnings आप जैसे ही ऐसा command देते हैं और अगर आप proper तरीके से करते हैं इसे, तो पता है क्या होने वाला है, आपके unconscious mind में जो आपके अंदर जो image है आपकी खुद की, यानि वो self image जो आपके mind के अंदर कहीं पे है आपके unconscious mind में, वो transform होना शुरू होती है, क्योंकि अब उस image को replace करना शुरू करता है किसकी image, जो other you की image आपने build की है, वो image और आपके अंदर एक total transformation आना शुरू होता है और अगर इस visualization को आप बार-बार repeat करते हैं मैं यह नहीं कहा रहा कि cynic हो जाओ और हर बार सिर्फ यही करते रहना है पूरे दिन, नहीं लेकिन अगर इस visualization को आप in a day और एक week में दो बार-तीन बार अगर आप repeat करते हैं तो बहुत strong image आपकी build होने वाली है कि what exactly I want to achieve और आप अपने आपको वैसा महसूस करना शुरू करेंगे as if कि वो result आपको already मिल चुका है और इस तरीके से एक कमाल का transformation, एक कमाल का change आप create कर पाएंगे अपनी खुद की life में, अपने goals को achieve करने में, फिर इस particular वीडियो के थुरू आप समझ रहें विजुलाइजेशन का क्या role है विजुलाइजेशन कम काम नहीं करता क्या challenges है, जिने आपको overcome करने की जरूवत है, उन challenges को कैसे overcome करें, विजुलाइजेशन कैसे काम करता है, और विजुलाइजेशन कैसे करें, so that you can enjoy those kind of results, और मैं आपको फिर से यार दिला देता हूं कि यह पूरा का पूरा जो process है, इसको follow आपको करना चाहिए, यानि it should be followed with massive action यानि यह सब कुछ कर लिया, फिर आपको क्या करना है, massive action ले रहा है और वहां से आपके results create होंगे transformational change create कर पाएंगे आप उपनी जिन्दगी में, आप वो जिन्दगी जीना शुरू कर पाएंगे जो आप सच में जीना चाहते हैं वो नहीं जो आपको जीनी पड़ती है दोनों में बहुत बहुत ज़्यादा difference है आप समझ रहें इस बात को So this is my message for you आप इन चीज़ों को use करें इससे transformation create करें अपनी जिन्दगी के अंदर और एक कमाल के जिन्दगी जीना शुरू करें जो आप सच में deserve करते हैं Wish you a wonderful life ahead Take care